गर्मी के सीजन में हमारी physical activities and food habits कैसी होनी चाहिए। तो आप देखेंगे कि जैसे जैसे गर्मी बढ़ती है, शरीर का जो कफ है वो क्षय को प्राप्त होता चला जाता है और उसके साथ ही वात का विकार शरीर में बढ़ने लगता है। इस समय <clears throat> सूरज की जो धूप होती है वो शरीर का पूरा का पूरा पानी अवशोषित करती है। शरीर में बाहर से आपको ईचिंग होती है, आपके पैर जलते हैं, हाथ में भी जलन हो सकती है, आँख भी जलती होंगे। इन सब चीज़ों के लिए जल तत्व के सूख जाने के कारण और साथ ही साथ गर्मी में शरीर की पूरी की पूरी स्निग्धता घट जाती है। तो इस समय छीते श्लेष्मा तेन वायुशः वर्धते, ऐसा आयुर्वेद के संहिता में कहा गया है कि गर्मी के दिनों में कफ क्षय को प्राप्त हो जाता है और वायु का विकार पूरे के पूरे शरीर में बढ़ने लगता है। तो इस समय अपने को अपने भोजन में <clears throat> मधुर रस का प्रयोग करना है। हमारे भोजन में मीठा ज़रूर हो, साथ में उसको वह लघु हो। लघु का मतलब वो पचने में हल्का हो, शीतल गुण वाला हो, स्निग्ध हो और द्रवता वाला हो, मतलब लिक्विड हो। तो ऐसी कौन सी चीज़ है जो मीठी भी हो, लिक्विड भी हो, उसमें स्निग्धपना भी हो, पचने में हल्की भी हो। तो आपको ये देखना है कि गर्मी के दिनों में आप अभी तक जितना भोजन करते थे उसमें से 20% भोजन अब आपको ऑटोमेटिकली बुद्धिपूर्वक कम करना है। सोमदेव सूरी महाराज बहुत अच्छी बात कहते हैं। वो कहते हैं यो मित भुक स बहुभुक। जो गर्मी के दिनों में पेट में थोड़ा सा जगह रख करके रखता है, कम खाता है, वो ज़्यादा खाता है। मतलब जो कम खाता है वो ज़्यादा खाने के लिए ज़्यादा दिनों तक जीवित रहता है। ये एक बहुत बड़ी बात है। तो अभी आप देखेंगे कि इन गर्मी के दिनों में जो मधुर हो, लघु हो, हल्के में पचने में हल्का हो, स्निग्ध हो, शीतल गुण वाला हो, द्रवित हो, ऐसा आप जिसको आयुर्वेद में साली चावल कहा हुआ है कि आप चावल की खीर इसका प्रयोग करें और उसमें घी ज़रूर डालें। स्निग्धता बहुत चाहिए। उसमें मधुर रस के लिए आप कोई भी मीठे का प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपको नेचुरल स्वीट्स मिलते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो बाज़ार में जो आर्टिफिशियल स्वीट्स मिलते हैं वो भी प्रायः करके लोग अपने घरों में उसका उपयोग करते हैं। तो यहाँ पे कहते हैं कि साली चावल हो, खीर हो, और अभी तक आप उड़द की दाल का प्रयोग करते आए हैं, अब आपको उड़द की दाल का प्रयोग बंद कर देना है। अब आपको मूंग की दाल का प्रयोग शुरू करना है। आप मसूर की दाल भी ले सकते हैं, लेकिन उड़द की दाल और राहर की दाल ये दोनों शरीर पर वायु विकार और ज़्यादा बढ़ाती है। अभी आपने बहुत ज़्यादा अभी आपको दूध पीने की आदत होगी, तो अब जैसे जैसे गर्मी बढ़ रही है ठीक वैसे वैसे आपको इस बात की भी जानकारी हो कि आपको दूध की मात्रा अब सीमित करनी है। अगर आपने दूध की मात्रा सीमित नहीं करी तो वह दूध की मात्रा आपके शरीर में वायु विकार को प्रकुपित कर सकती है। साथ ही साथ अगर आप सब्जियों को देखें तो आपको पता चलेगा कि इस सीज़न में आपको सबसे ज़्यादा लौकी है, खीरा है, कद्दू है, जो पानी वाली सब्जियां हैं, इनका प्रयोग करना है। और बाज़ारों में जो बड़ी-बड़ी लौकी दिखाई देती है उसकी अपेक्षा आपको गर्मियों में कोई ऐसी व्यवस्था करनी है कि जिसके माध्यम से आपको छोटी-छोटी लौकी आपके घरों में सीधे किसान के खेत से रोज़ ताज़ी मिल जाए। लौकी के साथ एक बहुत अच्छी बात बताऊं मैं आपको कि लौकी का जो जूस होता है वो बॉडी की टैनिंग करते हुए बॉडी के कलर को फेयर भी करता है। आप कभी देखिएगा कि जो लोग गर्मी के दिनों में लौकी का जूस ज़्यादा लेना पसंद करते हैं, जूस पीते हैं, वो धीरे-धीरे गर्मियों में बहुत गोरे होते चले जाते हैं। तो ये एक ब्यूटी के लिए भी लौकी बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। अब आप यहाँ पर गर्मी के दिनों में एक बहुत अच्छा कंटेंट बुंदेलखंड में और आसपास बनता है जिसको अपन सत्तू का सत्तू कहते हैं। तो आप ये देखेंगे कि सत्तू जो है वो बहुत ज़्यादा सॉलिड बेस पे नहीं खाया जाता है। गर्मी के दिनों में अगर आप सत्तू को पानी के साथ, ठंडे पानी में सत्तू डाल दिया और सत्तू के साथ उसमें थोड़ा सा मीठा मिला लिया और एक चम्मच उसमें घी ज़रूर डालना है और फिर उसको इतना लिक्विड करना है कि आप जैसे फ्रूटी या कोई जूस पीते हैं, ड्रिंक पीते हैं, आप ऐसे सत्तू को पिएँ तो वो आपके पेट में ठंडक भी रखेगा और पेट को, शरीर को स्वस्थ भी रखेगा। ये बहुत जानकारी वाली बात है। और अपन यहाँ पर इसके साथ ही साथ मीठे फल इत्यादि में अभी आप देख रहे हैं कि पका हुआ आम आएगा, केला मिलेगा और अंगूर मिलेगा। तो आपको ये देखना है कि काले और हरे अंगूर में से काले अंगूर में एनर्जी पावर्स बहुत ज़्यादा होते हैं। तो अगर आप चाहें तो आप काले अंगूर का अच्छे जो मिलते हैं, जो मतलब बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र से नहीं बने बनाए जाते, आप उनका प्रयोग करें इस ग्रीष्म में तो बहुत अच्छी बात होगी। और पेय पदार्थों में शरबत इत्यादि में पूरे बुंदेलखंड में और आसपास में फॉरेन कंट्रीज़ में भी आ, कच्ची केरी का पना चलता है, कच्ची केरी का शरबत चलता है। तो वो अभी इस गर्मी के सीज़न में जैसा आपको लगे आप उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन एनर्जी ड्रिंक्स के माध्यम से आपको सबसे पहले अपने बच्चों को फ्रूटी बंद करानी है। फ्रूटी है, कोका कोला है, पेप्सी है, ये सब ऐसे ड्रिंक्स हैं जो आपके बच्चे के फिजिक को ख़राब करते हैं। बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है, आपको पता चले कि लिक्विड कार्बन जो उसके अंदर डाली जाती है, उससे आपके लंग्स के अंदर ब्लैक फंगस जैसी बीमारियाँ भी बढ़ सकती हैं। और कई बार तो <coughs> अगर आपने रात के समय में पेप्सी या कोका कोला या फिर दूसरे कोई भी जिसमें हाइड्रोकार्बन वगैरह मिला हुआ है, ऐसे हाइड्रोजन वाले ड्रिंक्स को लेते हैं, तो कई बार हार्ट अटैक आकर के किसी की डेथ भी हो सकती है। तो इस बार बच्चों को समझाना है कि हमारी भारतीय संस्कृति में इतना अच्छा एक एनर्जी ड्रिंक है जिसको अपन खर्जूरादि मंथ कहते हैं, जिसके बारे में मैं अभी आपको बताऊंगा। तो आप उस ड्रिंक को घर के अंदर बना करके, और मैं समझता हूँ कि सारे बच्चों को वो ड्रिंक बहुत पसंद आएगा और पहली बार में ही Frooti, Coca Cola, Thums Up, Pepsi, इन सब चीज़ों की अपन के दिमाग से आदत चली जाएगी। क्योंकि फ्रूटी के साथ अपन को लगता है कि ये आम की बनी हुई है, एक्चुअल में जब आप उसके रासायनिक घटकों को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसमें आम ना हो करके आम का फ्लेवर मिला हुआ होता है और पानी के बेस्ड में शक्कर मिला करके और फ्लेवर मिला करके वो ऐसा कंटेंट बनाते हैं जो आपके बच्चे के फिजिक में कहीं से कहीं तक कोई काम नहीं आता। तो कृपया करके आप पाँच दस रुपए के चक्कर में जिस बच्चे को अपनी आपकी माँ ने मौत के दर्द को सह करके पैदा किया है, उसके शरीर को आप फ्रूटी पिला करके ख़राब नहीं करें, ऐसा मेरा मानना है। और इस जो सीज़न है, इस सीज़न में लवण रस की हमको अवॉइड करना है, मतलब बहुत ज़्यादा नमकीन, बहुत ज़्यादा समोसे, बहुत ज़्यादा बेसन के आइटम ये नहीं खाने। बेसन का आइटम हम जितना ज़्यादा खाएंगे उतना ज़्यादा हमारे पेट में साल भर के लिए कब्जियत अब बनने लगेगी। तो गर्मी के दिनों में बेसन के आइटम का प्रयोग अपन को नहीं करना है। और बाज़ार का जो तेल का भोजन अपन करते हैं, वो तेल के भोजन के करने से हमारे शरीर में इस गर्मी में चूँकि ऊपर से बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है और अंदर से वो तेल के आइटम जो हैं वो आपको स्किन डिसीज़ पैदा कर सकते हैं। तो आप देखेंगे कि आपके हाथ का ये जो पोर्शन है या पैर के नीचे का पोर्शन है, घुटनी के नीचे का, उसमें आप देखेंगे आपको छोटे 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 सफ़ेद दाग हो रहे होंगे। तो ये सब गर्मी में बहुत ज़्यादा स्पाइसी और बाज़ार का तेल, समोसा या फिर डोसा इत्यादि खाने का एक परिणाम है। और कटु रस, तिक्त रस, तीखा, बहुत ज़्यादा स्पाइसी के साथ मिर्च भी अब अपन को कम करनी है। कई बार ज़्यादा मिर्च की एलर्जी के कारण शरीर के जो बहुत ज़्यादा मर्म स्थान होते हैं, कोमल स्थान होते हैं, वहाँ पे बहुत सारे फोड़े फुंसी और बैड स्मेल आने लगती है। तो अपन को मिर्च भी बहुत कम करना है और अम्ल रस मतलब ज़्यादा खट्टा नहीं लेना है। अब ऐसा लोगों को लगता है कि अपन बहुत ज़्यादा खट्टा खाएंगे पिएंगे ठंडी में, गर्मी में तो बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन गर्मियों में बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं खाया जाता है। थोड़ा खट्टा टेस्ट बनाने के लिए और पित्त के शमन के लिए तो लिया जाता है। गर्मियों में अब अपन को धना का प्रयोग बढ़ाना है, धना है, सौंफ है, और भोजन के पश्चात प्रत्येक घरों में सौंफ और सौंफ के साथ थोड़ा मीठा, या लोग बूरा लेना पसंद करते हैं, तो बूरा और सौंफ मिला करके भोजन के पश्चात प्रत्येक व्यक्ति को खाना चाहिए। सौंफ और बूरा खाने से कभी भी भोजन के कारण उत्पन्न हुआ कफ जो है वो छाती में नहीं जमता, जिसके कारण आपके लंग्स और पैक्स कभी ख़राब नहीं होते। ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि जैसे अपन भोजन करते हैं तो भोजन करने के साथ ही आ, हमारे अंदर का कफ प्रकोपित होकर के लंग्स में ऊपर तक आ जाता है, और वो लंग्स ऊपर जब गर्म पानी लेते हैं या ठंडा भी लेते हैं तो ऊपर जब आता है वो, तो फिर वो यहीं जम जाता है। तो सौंफ रहती है और सौंफ के साथ जो मीठा रहता है वो आपके भोजन से उत्पन्न हुए कफ को पूरा काट करके आपके पेट को बहुत साफ रखता है और ठंडा भी रखता है। तो गर्मी के दिनों में आपको इस सौंफ के और बूरे का प्रयोग भूलना नहीं है। व्यायाम ध्यान रखिएगा, ज़्यादा नहीं करना है। मटके का पानी का प्रयोग करना है। अगर आप घर में हैं, गृहस्थ हैं, तो आप मटके का पानी तो ले सकते हैं, लेकिन आपको फ्रिज का पानी नहीं पीना है।